नमस्कार, मैं प्रवीण कुमार gaya sight में आपका स्वागत करता हूं। गया का प्रसिद्ध व्यंजन tilkut की सौंध अब विश्व भर में महकने वाले हैं। जी हां, गया के tilkut को अब विश्व स्तरीय पहचान मिलने वाला है। ऐसे देखा जाए तो गया का tilkut देश के अलग अलग क्षेत्रों में पहले से ही प्रसिद्ध रहा है, परंतु इसे आधिकारिक रूप से पूरे विश्व भर में प्रसिद्धि मिलने वाली है, क्योंकि गया के tilkut को GI Tag मिलने वाला है। प्राप्त जानकारी के अनुसार बिहार के प्रसिद्ध मिठाई tilkut, खुरमा और बालूशाही को GI Tag देने संबंधित आवेदन को प्रारंभिक जांच के बाद स्वीकार कर लिया गया है। ज्ञात हो, GI Tag किसी उत्पाद की उत्पत्ति को मुख्य रूप से उनके मूल क्षेत्रों से जोड़ने के लिए दिया जाता है। गुड़ तिल से बनाया जाने वाला गया का tilkut न केवल देश बल्कि विदेशों में भी काफ़ी पसंद किया जाता है। गया के tilkut व्यवसायियों को उम्मीद है कि GI Tag मिलने के बाद इसकी अंतर्राष्ट्रीय पहचान बनेगी। tilkut से जुड़े व्यवसायियों की आमदनी भी बढ़ेगी। व्यवसायियों का कहना है कि GI Tag मिलने के बाद व्यवसाय से जुड़े हजारों परिवार की आमदनी भी बढ़ेगी। माना जाता है कि tilkut की उत्पत्ति गया से हुई है। यहाँ tilkut बनने की परंपरा वर्षों से चली आ रही है। वहीं देखा जाए तो गया से tilkut देश के विभिन्न क्षेत्रों समेत विदेशों में भी अच्छी खासी मात्रा में भेजा जाता है। मौसम की बात की जाए तो ठंड के मौसम में गया के tilkut की मांग ज़्यादा बढ़ जाता है। गया ठंड में tilkut, गर्मी में लाई, बरसात में अनरसा के लिए जाना जाता है, परंतु इन तीनों मिठाइयों में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध tilkut है।